ना किस्सों में है ना किस्तों में है, ना किस्सों में है ना किस्तों में है, ज़िंदगी की खूबसूरती तो सच्चे रिश्तों में है। चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल के साथ चलिए शुरू करते हैं आज का अपना topic BA BSc 1st year algebra exercise 8.3 question number 11। तो क्वेश्चन 11 हमारे पास, if alpha beta gamma are the roots of the equation x cube plus क्या x plus r is equal to 0, find an equation whose roots are this beta plus gamma upon alpha square comma gamma plus alpha upon beta square comma alpha plus beta upon gamma square. ठीक है जी, ये हमारे पास रूट्स दिए गए हैं तो हमें equation बनानी है। ठीक है, चलिए बनाते हैं equation. Let alpha beta gamma are the roots of equation x cube plus क्या हुआ x plus r is equal to 0। इसको नाम देते हैं equation नंबर 1। ठीक है जी, तो यहां से हम क्या निकालते हैं, सम ऑफ रूट्स निकाल लेते हैं। Alpha plus beta plus gamma, ये हमारे पास क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट अपॉन में एक्स का कोएफिशिएंट और नेगेटिव साइन। तो एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट यहाँ पे नहीं है तो ये बनेगा 0। Alpha beta gamma product of roots यहाँ पे होता है माइनस के आर. ठीक है जी, पावर 3 है, ओड है, तो यहाँ से साइन क्या बनेगा, माइनस के बनेगा, आर अपॉन यहाँ पे कोएफिशिएंट एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट 1। ठीक है जी, ये हमारे पास हो गया। अब हमें क्या करना है, हमें equation बनानी है। Let the new equation in variable y, then जो y है, y को हम क्या लिख सकते हैं जी, इनमें से किसी एक को लिख लो, आपकी चॉइस है। ठीक है, तुम ले लेते beta plus gamma upon alpha square. ठीक है, अब beta plus gamma upon alpha square है तो इसकी वैल्यू हम कैसे पुट करें, यहां से हम रिलेशन कैसे बनाएं x के बीच में और y के बीच में। ठीक है जी, रिलेशन बनेगा तभी तो बात बनेगी ना। ठीक है, तो रिलेशन बनाते हैं यहाँ पे। तो बीटा प्लस गामा है और हमारे पास यहाँ पे alpha plus beta plus gamma है, तो यहाँ से क्या करेंगे, बीटा प्लस गामा की वैल्यू निकाल लेंगे यहाँ से। तो क्या लिख सकते हैं इसको हम, इसको लिख देंगे उस साइड ले जाकर माइनस के अल्फा, तो ये बनेगा माइनस के अल्फा अपॉन अल्फा स्क्वायर। ठीक है जी, तो यहाँ से क्या आएगा हमारे पास, माइनस के वन अपॉन अल्फा आ जाएगा, राइट। माइनस के वन अपॉन अल्फा है तो y is equal to minus के वन अपॉन एक्स लिख सकते हैं, because alpha is a root of equation 1। Alpha क्या है, equation 1 का रूट है, रूट है तो जो x है जी वो भी तो क्या है, रूट ही है, तो उसको हम x भी तो लिख सकते हैं। अब क्या करेंगे, तो यहाँ से x को निकाल लेते हैं, x क्या आ जाएगा, x को यहाँ भेज दो, y को नीचे भेज दो, पुट इन equation वन, इसको equation वन के अंदर पुट कर दो, हमारा आंसर आ जाएगा। तो पुट करते हैं एक्स के प्लेस पे माइनस के वन अपॉन वाई की क्यूब प्लस के क्या हो माइनस के वन अपॉन वाई प्लस के are is equal to zero, ठीक है जी। तो ये बनेगा माइनस के one upon y cube minus के क्या हो अपॉन वाई प्लस के are is equal to zero, ठीक है जी। एक काम करो, यहाँ से माइनस से मल्टीप्लाई कर दो और वाई क्यूब से कर दो multiply, that is minus y cube से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास बनेगा जी वन, ये बनेगा हमारे पास क्या हो वाई स्क्वायर, ठीक है। ये बनेगा हमारे पास माइनस के r y cube is equal to zero, ठीक है। यहाँ से माइनस से मल्टीप्लाई, चलो माइनस से नहीं करते, इसको प्लस से कर देते हैं, वरना फिर मैं माइनस से फिर करनी पड़ेगी। चलिए मैं इसको माइनस से नहीं करता, प्लस से कर देता हूँ, ये माइनस माइनस प्लस, ठीक है। इसको आगे लिख दो आर वाई क्यूब माइनस के क्या y square minus के one is equal to zero, this is the required equation. लीजिए जी, फर्स्ट पार्ट सोल्व हो गया, जल्दी से नोट कर लीजिए, इसका आंसर ही मैच कर लेते हैं हम। आर वाई क्यूब माइनस क्या वाई स्क्वायर माइनस के one is equal to zero, ठीक है जी। जल्दी से नोट कीजिए, फिर करते हैं इसका सेकंड पार्ट। हमारे पास इस क्वेश्चन के तीन पार्ट दिए गए हैं। तो सेकंड पार्ट हमारे पास beta upon gamma plus gamma upon beta, gamma upon alpha plus alpha upon gamma और अल्फा अपॉन बीटा प्लस के beta upon gamma, beta upon gamma plus के gamma upon beta, gamma upon alpha plus के alpha upon gamma, alpha upon gamma, ठीक है जी, अल्फा अपॉन बीटा प्लस के। इस क्वेश्चन के अंदर प्यारे बच्चों मिस्टेक की हुई है इन्होंने, ठीक है, मिसप्रिंट है क्वेश्चन की स्टेटमेंट, अब चेक कर लेना, ठीक कर लेना, ठीक है। देखो रिलेशन क्या है, beta gamma, gamma beta, gamma alpha, alpha gamma, तो अल्फा बीटा, बीटा अल्फा होना चाहिए। यहाँ पर उन्होंने क्या दे रखा है, बाय मिस्टेक मिसप्रिंटिंग से गामा पुट किया हुआ है, ठीक है जी। तो आप इसको ठीक कर लेना अपने बुक के अंदर। इसके बाद हमारे पास अल्फा बीटा गामा रूट्स हैं equation के, गिवन है जी ऑलरेडी, ठीक है। ये हमारे पास काम हो जाएगा इतना। अब हमें क्या करना है, y इज इक्वल टू इसको पुट कर देते हैं बीटा अपॉन गामा प्लस के गामा अपॉन बीटा, ठीक है जी। इसका एलसीएम लेंगे तो क्या बनेगा, गामा बीटा, तो यहाँ से बीटा स्क्वायर प्लस के गामा स्क्वायर। और देखो ये काम तो हम छोटे क्लासेस के अंदर करते हैं, क्लास टेंथ के अंदर आपने किया होगा, ठीक है जी। तो beta square plus alpha gamma square, इसको हम क्या लिख सकते हैं, बीटा प्लस गामा का स्क्वायर, ठीक है जी। अब देखो यहाँ से beta square plus gamma square plus के two alpha beta two beta gamma आएगा। हमें क्या चाहिए, हमें तो सिर्फ ये चाहिए, टू बीटा गामा आएगा ना, तो उसको कैंसिल करने के लिए माइनस के टू बीटा गामा लिख देते हैं, ठीक है जी। और नीचे हमारे पास गामा बीटा, ठीक है, हो गया इतना काम, राइट। इसके बाद beta plus gamma, beta plus gamma की वैल्यू यहां से निकालेंगे तो क्या आएगा, माइनस के अल्फा, तो माइनस के अल्फा का स्क्वायर, ठीक है जी, ओके, माइनस के ये हमारे पास टू बीटा गामा अपॉन में गामा बीटा, ठीक है, हो गया इतना काम। ये हमारे पास क्या जी, माइनस के अल्फा स्क्वायर, तो इतना काम हो गया जी। इसको आगे सिंप्लीफाई करना है, तो इसको आगे सिंप्लीफाई करेंगे तो गामा बीटा को इसके नीचे भी लिखेंगे, इसके नीचे भी लिखेंगे, तो माइनस अल्फा स्क्वायर है तो इसको मैं अल्फा स्क्वायर लिख दूं अपॉन में गामा बीटा माइनस के, ये बन जाएगा हमारे पास टू, ठीक है जी। इसके नीचे लिखेंगे तो कैंसिल आउट हो जाएगा ये। अब यहां से देखो गामा बीटा है, इससे तो हमारा काम चलने वाला है नहीं। यहाँ पे क्या जी अल्फा बीटा गामा है, तो क्या करें इसके अल्फा से मल्टीप्लाई अल्फा से डिवाइड कर दें, तो क्या बन जाएगा ये, इसको मैं लिख दूं अल्फा क्यूब अपॉन में अल्फा बीटा गामा, तो अल्फा क्यूब तो as it is, alpha beta gamma की वैल्यू क्या है जी, माइनस के आर, ठीक है, और ये माइनस के टू, ये हमारे पास आ गया वाई के इक्वल, ठीक है। तो y इज इक्वल टू इसको लिख दूं एक्स क्यूब माइनस के आर माइनस के two, because alpha is a root of equation one. Alpha equation one का क्या जी, रूट है, तो हमने इसको ऐसे लिख दिया। इसकी करते हैं मल्टीप्लाई, एलसीएम लेते हैं, that is x cube minus minus plus के टू आर अपॉन में माइनस आर, यहाँ पे वाई, तो ये बनेगा माइनस के y r is equal to x cube plus के टू आर, तो इसको लिख सकते हैं एक्स क्यूब प्लस के टू आर माइनस उस साइड जाएगा तो प्लस के वाई आर, ठीक है, ये हमारे पास बन जाएगा, ठीक है जी। हमारे पास इतना कम हो गया, राइट। इसको मान लेते हैं equation नंबर, हम equation वन हो चुके हैं हमारे पास, equation टू कंसिडर कर लेते हैं। अब यहां से हमें इज इक्वल टू क्या, जीरो बचेगा। यहां से हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है। अब यहां से एक्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे, ये थोड़ा काम मुश्किल हो जाएगा, तो क्यों ना हम equation वन की हेल्प ले लें, ठीक है जी। कैसे, equation वन के अंदर से हम equation टू को सब्ट्रैक्ट कर दें तो हमारा काम बन जाएगा। नाउ equation वन माइनस की equation two we have अब देखो एक्स क्यूब है, एक्स क्यूब से x cube cancel out, subtract हो गया। फिर क्या हुआ एक्स है और यहाँ पे क्या जी टू आर है, ठीक है, ये टू आर है, ये आर है, तो आर में से टू आर माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, माइनस के आर बचेगा। क्या हुआ एक्स है और ये why are है हमारे पास, तो ये बनेगा जी क्या हुआ एक्स माइनस के y r is equal to zero. हाँ जी, ये बन जाएगा हमारे पास। अब देखो यहाँ से हमारे पास इक्वेशन यानी एक्स के वैल्यू निकल जाएगी। यहाँ से हमने क्या किया, जस्ट सब्ट्रैक्ट किया है, एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब माइनस हो गया, टू आर थे, ये आर था हमारे पास, तो आर में से टू आर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस के आर बचेगा। क्या वो एक्स में से why are को सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है जी, तो यहाँ से क्या हुआ एक्स इज इक्वल टू, ये उस साइड जाएंगे तो वाई, इसको मैं आर कॉमन निकाल लेता हूँ, वन प्लस के वाई, तो x is equal to r into one plus के वाई अपॉन में क्यू। इसको करते हैं जी पुट इन इक्वेशन वन। ये हमारे पास आई एक्स की वैल्यू, इस वैल्यू को हम यहाँ पुट करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए करते हैं पुट। मैं इसको यहीं रहने देता हूँ क्योंकि इसका हमें फिर से यूज करना पड़ेगा ना। मैं इसके नीचे वाले पोर्शन में लिख देता हूँ, ठीक है जी। एक्स के प्लेस में मैं पुट करना है r into one plus के वाई, ठीक है, अपॉन में क्या हो, तो r into one plus के वाई अपॉन में क्या हो, तो इसको लिख सकते हैं आर क्यूब, इसके क्यूब और इसकी क्यूब, ठीक है जी, क्यूब हो जाएगी सभी की, ठीक है, प्लस के क्या हो इंटू एक्स है, एक्स के प्लेस पे आर वन प्लस के आर अपॉन में क्या हो, ठीक है जी, प्लस के r is equal to zero. तो देखो अब क्या से क्या हो कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, ये हमारे पास आर क्यूब वन प्लस के वाई की क्यूब, क्यू क्यूब का मल्टीप्लाई कर देंगे तो r Q cube one plus के वाई प्लस के r Q cube is equal to zero, ठीक है जी। ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद देखो यहाँ से हमारे पास ऊपर से आर, यहाँ भी आर, यहाँ भी आर, तो यहाँ भी आर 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 कॉमन निकाल दे तो क्या बचेगा, आर स्क्वायर वन प्लस के वाई की क्यूब प्लस के Q cube one plus के वाई प्लस के Q cube is equal to zero, ठीक है जी। ये हमारे क्या आ जाएगा, इसका फाइनल आंसर आ जाएगा इक्वेशन। इसको आप चाहो तो इसको आगे भी थोड़ा फर्दर सोल्व कर सकते हो। कैसे, इसको ओपन करेंगे तो हमारे पास वाई क्यूब में वाई स्क्वायर में वाई के अंदर एक इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है जी। ये बस चेक कर लेते हैं इक्वेशन ये है या आगे सोल्व किया हुआ, आगे सोल्व करना चाहिए इसको, वैसे देखते हैं आर स्क्वायर वाई क्यूब, ठीक है जी, आगे फर्दर सोल्व किया हुआ है, कोई बात नहीं, हम इसको सोल्व कर देते हैं। ये पार्ट आपने नोट कर लिया होगा।
क्योंकि हम इसको ना वाई क्यूब में, वाई स्क्वायर में, वाई में अलग अलग डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो ये हमारे पास आर स्क्वायर है, वन प्लस के वाई क्यूब प्लस के three a square b three y plus के three a b square three y square plus Q cube plus के Q cube y plus Q cube is equal to zero. अब यहाँ से वाई क्यूब के टर्म काउंट करते हैं, वाई क्यूब यहाँ पे है आर स्क्वायर, तो R square y cube plus के वाई स्क्वायर के टर्म देखते हैं, वाई स्क्वायर के टर्म यहाँ पे ये है, तो थ्री आर स्क्वायर नहीं और कोई और, R square y square plus के वाई की टर्म हमारे पास थ्री आर स्क्वायर प्लस के क्यू क्यूब, ये होगी हमारे पास वाई की टर्म, प्लस के कांस्टेंट टर्म बचती है हमारे पास आर स्क्वायर प्लस के two Q cube is equal to zero. This is the required answer. Answer में मैच भी कर लेते हैं हम। हमारे पास R square y cube, three r square y square, three r square plus के Q cube, R square plus के टू क्यू क्यूब। ठीक है जी, जल्दी से नोट कीजिए, फिर इसका नेक्स्ट पार्ट करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हमें ये चीज़ तो लिखनी पड़ेगी ना, तो बार बार ना ना लिखना पड़े, इसलिए मैंने इसको यहीं पे छोड़ दिया। तो पार्ट थर्ड हमारे पास है beta square plus beta gamma plus gamma square. तो gamma square plus gamma alpha plus alpha square, alpha square plus के अल्फा बीटा प्लस के बीटा स्क्वायर। ठीक है जी, ये हमारे पास है। तो new equation in variable y, let new equation in variable y, then y is equal to, इनमें से किसी एक को लिख दो, हम फर्स्ट को ही लिख देते हैं, beta square plus beta gamma plus के गामा स्क्वायर। ठीक है जी, ये हमारे पास है। तो इसको मैं ऐसे लिख दूं, बीटा स्क्वायर प्लस के गामा स्क्वायर प्लस के बीटा गामा। हाँ जी, इसका फॉर्मूला फिर से बना देंगे हम वही, क्या, बीटा प्लस के गामा का स्क्वायर माइनस के, हमें क्या चाहिए यहाँ से टू बीटा गामा आएगा प्लस के, हमें तो सिर्फ ये चाहिए ना, तो माइनस के टू बीटा गामा कर देंगे, और प्लस के बीटा गामा ये है ही, तो ये बनेगा बीटा प्लस के गामा का स्क्वायर माइनस के बीटा गामा। तो ये वैल्यू पुट करते हैं, बीटा प्लस गामा की वैल्यू क्या आएगी जी, यहाँ से माइनस के अल्फा आएगी, माइनस अल्फा का स्क्वायर करेंगे, लिख देते हैं माइनस के बीटा गामा है, तो इसको क्या करो, अल्फा से मल्टीप्लाई, अल्फा से डिवाइड, तो ये बन जाएगा हमारे पास अल्फा बीटा गामा की वैल्यू जी माइनस के आर, तो माइनस के आर अपॉन अल्फा, ठीक है। तो ये हमारे पास यहाँ से बनेगा y is equal to minus alpha, तो अल्फा का स्क्वायर माइनस माइनस प्लस के आर अपॉन अल्फा, ठीक है जी। तो इसको लिख सकते हैं हम y is equal to x square plus के r upon x, because alpha is a root of equation 1। तो ये हमारे पास y is equal to x cube plus के आर एक्स, और यहाँ एक्स क्यूब प्लस के आर, सॉरी, ठीक है, और ये एक्स इस साइड आ जाएगा, तो एक्स क्यूब प्लस के एक्स वाई प्लस के एक्स क्यूब प्लस के नहीं माइनस के एक्स वाई, क्योंकि उस साइड जाएगा, प्लस के are is equal to zero, इसको नाम दिया equation नंबर 2 का। ये अब यहाँ से एक्स का निकालना थोड़ा मुश्किल काम है, ठीक है जी, वैल्यू निकलेगी बट वो फिर वैल्यू कॉम्प्लेक्स के अंदर जाएगी। तो हम क्या करते हैं, equation 1 और 2 को सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। Now equation 1 minus equation 2, तो एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है जी, क्या हुआ एक्स में से एक्स वाई सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो क्या हुआ एक्स प्लस के एक्स वाई, आर में से आर सब्ट्रैक्ट करेंगे जीरो बन जाएगा, तो यहाँ से एक्स कॉमन आ जाएगा, तो क्या बचेगा हमारे पास, क्या plus y is equal to zero. अब दो नंबर की मल्टीप्लाई जीरो है जी, तो एक्स तो यहाँ पे जीरो हो नहीं सकता, ठीक है, तो बचा क्या, क्या plus y is equal to zero, ठीक है। Therefore required equation is in, in cubic form is, required equation हमारे पास है क्या जी, क्यूबिक फॉर्म के अंदर। क्यूबिक फॉर्म के अंदर कैसे लिखेंगे इसको, क्यू प्लस के वाई की क्यूब इज इक्वल टू जीरो, ठीक है जी। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। चेक करते हैं इसका आंसर क्या है हमारे पास थर्ड पार्ट का, y प्लस के क्यू की होल क्यूब है, ठीक है जी, हमारे पास भी वही है क्यू प्लस वाई के होल क्यूब। जल्दी से नोट कीजिए, इसके बाद करते हैं क्वेश्चन नंबर 12। तो क्वेश्चन नंबर 12 हमारे पास, if alpha beta gamma, alpha beta gamma are the roots of x cube minus x minus 1 is equal to 0, so by transforming, so by transforming technique, that 1 plus alpha upon 1 minus alpha, 1 plus beta upon 1 minus beta plus के 1 plus gamma upon 1 minus gamma is equal to minus के सेवन। और ये क्वेश्चन प्यारे बच्चों मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन एमडीयू के अंदर भी, ये केयू के अंदर भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है ये, ठीक है। क्वेश्चन, क्वेश्चन को बड़े ध्यान से करेंगे, आसान क्वेश्चन है, घबराना नहीं, बिल्कुल आसान है। तो हमारे पास क्या जी, अल्फा बीटा गामा रूट्स के रूट्स हैं कि इस इक्वेशन के। If alpha beta gamma are the roots of equation x cube minus x minus one is equal to zero, इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर 1 का। रूट्स हैं तो sum of roots alpha plus beta plus gamma, तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यहाँ पे गायब है तो क्या आएगा 0, अल्फा बीटा गामा, तो ये हमारे पास क्या बनेगा जी, last term constant, constant sign negative है, एक नेगेटिव हम लगाते हैं तो ये बनेगा हमारे पास 1 के इक्वल, ठीक है जी। अब हमें करना क्या है, हमें निकालने हैं जी इसके रूट है, so by transforming technique this कि ये हमारे पास इसके इक्वल आ जाए। मतलब क्या जी, ये भी एक रूट है, ये भी रूट है, ये भी रूट है, तो सम ऑफ रूट्स हमारे पास माइनस सेवन आए। तो अब हमें ऐसी इक्वेशन बनानी है कि जिसके रूट हमारे पास ये मिल जाए, ठीक है। Now we will form equation whose roots are that is 1 plus alpha upon 1 minus alpha, comma 1 plus beta upon 1 minus beta, comma 1 plus gamma upon 1 minus के गामा, ठीक है जी। Let the new equation is in y, then y is equal to एक को लिख देते किसी को 1 plus alpha upon 1 minus alpha, ठीक है जी। तो यहाँ पे अल्फा के प्लेस पे हम x लिख सकते हैं, तो y is equal to 1 plus x upon 1 minus x, because alpha is a root of equation 1। Root है तो यहाँ से क्या करूँ, x का वैल्यू निकालनी है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो y minus के y x is equal to 1 plus x, हमें चाहिए x, x की वैल्यू, तो x की वैल्यू चाहिए, इस साइड ले आओ माइनस के वाई एक्स, चलो इसको माइनस है तो प्लस बनाते हैं, तो ये हो जाएगा y माइनस के one is equal to x plus के वाई एक्स, ठीक है जी। ये हो गया। हमने क्या किया, 1 को उस साइड ले गए माइनस के हो गया, माइनस वाई एक्स को इस साइड ले आए प्लस के हो गया, तो ये बचेगा हमारे पास y माइनस के वन अपॉन में 1 प्लस के y is equal to x, ठीक है। हमने यहाँ से कॉमन निकाल दिया x, तो हमारे पास क्या बन जाएगा ये y माइनस के one is equal to x into one plus के वाई, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1 प्लस के वाई क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, ठीक है जी। ये हमारे पास हो गया x की वैल्यू।
Put in equation one we get, equation one के अंदर पुट करते हैं यहाँ पे, तो ये बनेगा y माइनस के one upon one plus y की cube minus के y minus one upon one plus y minus के one is equal to zero. ठीक है जी, हो गया इतना काम, राइट। इसके बाद हमें क्या करना है, इस इक्वेशन को सोल्व। कोई बात नहीं, इस इक्वेशन को हम सोल्व करते हैं। ये हमारे पास नई इक्वेशन का रूट है, ठीक है जी, इसके रूट हैं तो पहचान तो हो गई आपको, रूट कैसे दिखते हैं कैसे हैं, ठीक है। तो मैं इसको इरेज कर देता हूँ, नहीं पहचान होगी तो ये रे यहाँ से उठा लो, रूट ही तो है, ठीक है जी। हमें थोड़ा स्पेस चाहिए यहाँ पे तो इसलिए। तो अब यहाँ से हम y माइनस के वन की क्यूब अपॉन वन प्लस के वाई की क्यूब माइनस के, इसको प्लस लिख दूं, चलो माइनस लिख रहने देते हैं, प्लस बाद में कर लेंगे हम, अपॉन में वन प्लस के y माइनस के one is equal to zero. अब वन प्लस वाई की क्यूब नीचे और वन प्लस वाई हमारे पास एलसीएम आ जाएगा वन प्लस वाई की क्यूब। तो क्या करते हैं, इस कंप्लीट इक्वेशन को वन प्लस वाई से वाई की क्यूब से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो यहाँ से बचेगा one minus y minus one की क्यूब माइनस के, एक कैंसिल होगी पावर तो बचेगी दो पावर, वन प्लस के वाई का स्क्वायर वाई माइनस के वन माइनस के, यहाँ पे आ जाएगा जी वाई वन प्लस के वाई की क्यूब is equal to zero. इसको सोल्व आउट करते हैं तो बनेगा y cube minus के वन माइनस के थ्री वाई स्क्वायर प्लस के थ्री वाई माइनस वाई वन की मल्टीप्लाई करते हैं इसके साथ तो वाई माइनस के वन प्लस वाई स्क्वायर की मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई क्यूब माइनस के, नहीं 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 एक सेकेंड मिस्टेक हो जाएगी, वो होल स्क्वायर हमारे पास, ठीक है जी। तो इसको ओपन कर लेते हैं, वन प्लस के वाई स्क्वायर प्लस के टू वाई, वाई माइनस के वन, ठीक है, लीजिए माइनस के वन प्लस के वाई की क्यूब इज इक्वल टू जीरो, ठीक है, इतना कम हो गया हमारे पास। तो y cube माइनस के वन माइनस के थ्री वाई स्क्वायर प्लस के थ्री वाई, अब वाई की मल्टीप्लाई करते हैं इसके साथ तो माइनस साइन लगाते बाहर ताकि बाद में मिस्टेक ना हो। तो वन की मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ तो क्या आएगा y माइनस के वन, वाई स्क्वायर करेंगे तो प्लस के वाई क्यूब माइनस के वाई स्क्वायर, फिर टू वाई की करेंगे टू वाई स्क्वायर माइनस के टू वाई, ठीक है जी, माइनस वहां से वन प्लस के वाई क्यूब प्लस के थ्री वाई प्लस के थ्री वाई स्क्वायर, ठीक है जी, इज इक्वल टू हमारे पास क्या है जीरो के इक्वल।
इतना काम हो गया हमारे पास। इसके बाद हमें ये कंडीशन शो करनी है, तो मैं इसको यहाँ पर लिख देता हूँ। अब हमारे इनका यूज़ तो है नहीं, तो देखो ये हमारे पास y cube minus one minus के three y square plus three y, और ये माइनस साइन है अंदर जाएगा, ठीक है जी। कुछ कैंसिल आउट होता है, कुछ भी कैंसिल आउट नहीं होता है यहाँ पे, तो माइनस अंदर जाएगा तो क्या बनेगा, माइनस के वाई प्लस के one minus y cube plus y square minus two y square और प्लस के टू वाई। सेम यहाँ माइनस वन माइनस के वाई क्यूब माइनस के थ्री वाई माइनस के three y square is equal to zero. अब यहाँ से वाई क्यूब की टर्म एक साथ कर लो, वाई क्यूब की टर्म एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है। ऐसा करने से हमारे पास वाई क्यूब की टर्म तो क्या हो जाएगी, कैंसिल आउट हो जाएगी। तो वाई क्यूब अगर कैंसिल आउट हो गया तो हमारे पास फिर बचेगा क्या, हमारे पास वाई क्यूब तो बचना चाहिए ना, इक्वेशन तो वाई क्यूब के अंदर आएगी। चेक कर लेते हैं, वाई माइनस के वन की cube upon one plus y की क्यूब, तो वाई क्यूब यहाँ से था हमारे पास, ठीक है, और वाई क्यूब हमारे पास एक अंदर से आया था इसका, कोई नहीं कोई नहीं, चेक कर लेते हैं। एक्स क्यूब माइनस के एक्स प्लस माइनस के वन, तो हमने वन प्लस वाई क्यूब से मल्टीप्लाई किया इसको, तो वाई माइनस के वन की क्यूब बना माइनस के वन प्लस के वाई का स्क्वायर वाई माइनस के वन माइनस के वन प्लस के वाई की होल क्यूब, ठीक है जी। तो एक वाई क्यूब हमारे पास ये भी तो आता है, ये लिखा मैंने कहीं, ये रहा, ठीक है। तो देखो एक वाई क्यूब से एक वाई क्यूब कैंसिल आउट हो गया, तो हमारे पास एक बचा है माइनस के वाई क्यूब, ठीक है जी। अब वाई स्क्वायर का टर्म देखते हैं, एक हमारे पास यहाँ पे वाई स्क्वायर टर्म माइनस के थ्री वाई स्क्वायर, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है, थ्री माइनस के थ्री माइनस के थ्री माइनस के सिक्स और माइनस के टू, दैट इज माइनस का एट वाई स्क्वायर, ठीक है। अब वाई की टर्म देखते हैं, थ्री माइनस के वन टू बचा, टू प्लस टू फोर हो गया, फोर माइनस थ्री वन आ गया, तो प्लस के वाई। अब कॉन्स्टेंट टर्म देखते हैं, माइनस के वन प्लस के वन कैंसिल आउट हो गया, माइनस के वन ये बचा हमारे पास, तो इसको माइनस साइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो y cube plus eight y square minus y plus के वन इज इक्वल टू जीरो। एक सेकंड देखते हैं, जो वाई स्क्वायर कोएफिशिएंट हमारे पास वो एट सेवन होना चाहिए, माइनस के थ्री माइनस के टू और माइनस के थ्री, यहाँ से एट बनता है, एट नहीं चाहिए हमें, आंसर सेवन में चाहिए ना, सम ऑफ रूट तभी तो निकाल पाएंगे। वाई स्क्वायर कोएफिशिएंट हमारे पास हमने इसकी मल्टीप्लाई की वाई क्यूब माइनस के वन माइनस के थ्री वाई स्क्वेयर और प्लस के थ्री वाई, ठीक है जी, ये हमारे पास हो गया इतना काम। माइनस के थ्री ए स्क्वेयर बी प्लस के three a b square minus के वन प्लस के वाई स्क्वेयर प्लस के टू वाई, वाई माइनस के वन माइनस के वन प्लस के वाई के होल क्यूब, ठीक है। तो वाई क्यूब माइनस के one minus three y square plus के थ्री वाई माइनस के वन से मल्टीप्लाई करें y minus one, y square से करेंगे तो वाई क्यूब माइनस के वाई स्क्वेयर, ठीक है, प्लस के टू वाई स्क्वेयर। देखो अब हमारे पास टू वाई स्क्वेयर था ना, एक वाई स्क्वेयर ये भी तो था हमारे पास, टोटल हमारे पास कितना बचा ये सेवन, ठीक है जी। अब हमारे पास क्या निकालते हैं, sum of roots, that is sum of roots किसका जी, one plus alpha upon one minus alpha plus के one plus beta upon one minus beta plus के one plus gamma upon one minus gamma is equal to second term negative sign के साथ तो माइनस के सेवन। ये हमारा क्या जी रिक्वायर्ड आंसर है जो हमें शो करना था। जल्दी से नोट कीजिए, क्वेश्चन फिनिश हो चुका है। इसके बाद हमारे पास next question, question number thirteen, if x1, x2, x3 are the roots of x cube minus x square plus 4 is equal to 0, form an equation whose roots are x1 plus x1 का square, x1 plus x2 का स्क्वायर प्लस x3 का स्क्वायर, फिर x2 प्लस x3 का स्क्वायर प्लस x1 का स्क्वायर, फिर x3 प्लस x1 का स्क्वायर प्लस x2 का स्क्वायर, ठीक है जी, ये हमारे पास है। इसका सेकंड पार्ट भी हमारे पास alpha beta gamma roots of this equation, form an equation whose roots alpha plus beta square gamma square, बिल्कुल सेम होगा जी, ठीक है। क्या है, फर्स्ट पार्ट के अंदर हमारे पास x1, x2, x3 दे रखे हैं, सेकंड पार्ट के अंदर यही चीजें अल्फा बीटा गामा से रिप्लेस करते हैं, बस इतना सा काम है और कुछ नहीं है। सेकंड पार्ट आपके लिए होगा तो फर्स्ट पार्ट को ध्यान से समझिएगा, ठीक है। X one, x two, x three ये क्या है, रूट्स हैं इस equation के।
If x one, x two, x three are the roots of the equation, that is x cube minus x square plus 4 is equal to 0, equation 1। Roots हैं तो सम ऑफ रूट्स निकालते हैं, तो क्या बनेगा x one plus x two plus x three, ये हमारे पास क्या होता है सेकेंड टर्म के साथ नेगेटिव साइन, तो क्या बनेगा एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट 1 आता है, यहाँ से 1 है तो इसका वैल्यू आगे 1। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स निकालते हैं x one x two x three, वो हमारे पास क्या बनेगी माइनस के 4, ठीक है जी, राइट। इक्वेशन को पहले कंप्लीट लिखोगे, उसके बाद माइनस प्लस माइनस इस टाइप से चलोगे आप। अदरवाइज लास्ट टर्म चेक करने के लिए क्या करो, ये पावर चेक कर लो, इवन है तो प्लस आएगा, ओड है तो नेगेटिव आएगा, ठीक है जी। ये हो गया हमारे पास। Let the new equation is in y, new equation मान के चलते हैं कि इसके अंदर y के अंदर है। देन जो y होगा, y हमारे पास क्या जी, ये दे रखिए, किसी एक को पुट कर दो, x one plus x two का स्क्वायर प्लस एक्स थ्री का स्क्वायर, ठीक है जी, ये हमारे पास है, that is alpha plus beta square plus gamma square. तो इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पे एक्स वन प्लस के एक्स टू का स्क्वायर प्लस के एक्स थ्री का स्क्वायर, ये हमारे पास वही चीज़ है, बीटा का स्क्वायर प्लस के गामा का स्क्वायर। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं जी, एक्स टू प्लस के एक्स थ्री का स्क्वायर माइनस के two x two x three, ठीक है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। इसको ना अल्फा बीटा गामा ब्रेन के अंदर दिमाग में रख करके तब सोचोगे ना तो यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो ये एक्स वन है, ठीक है जी, प्लस के x two plus x three value यहाँ से निकाल दें तो क्या आएगा, वन माइनस के एक्स वन आएगा, इसका स्क्वायर माइनस के एक्स टू एक्स थ्री है, हमारे पास एक्स वन भी होता तो काम हो जाएगा, तो क्या करो उसको एक्स वन से मल्टीप्लाई एक्स वन से डिवाइड, ठीक है जी। तो ये एक्स वन इसको ओपन करेंगे प्लस वन प्लस के एक्स वन का स्क्वायर माइनस के टू एक्स वन, और ये हमारे पास x one x two x three की वैल्यू क्या है, माइनस के फोर है, तो माइनस ये है तो प्लस के एट हो जाएगी अपॉन में एक्स वन, ठीक है जी। यहाँ पे एक्स वन माइनस के टू एक्स वन है तो ये बचेगा माइनस के एक्स वन प्लस के एक्स वन का स्क्वायर प्लस के वन प्लस के एट अपॉन एक्स वन। इसको हम ये भी लिख सकते हैं माइनस के एक्स प्लस के एक्स स्क्वायर प्लस के वन प्लस के eight upon x, because x one is a root of equation one. जो एक्स वन है वो इक्वेशन वन का क्या जी रूट है, एक्स वन रूट है तो हम उसके प्लेस पे एक्स भी लिख सकते हैं, क्योंकि एक्स भी तो क्या है इस इक्वेशन का रूट है, ठीक है जी। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये बनेगा x y is equal to minus के एक्स स्क्वेयर प्लस के एक्स क्यूब प्लस के एक्स प्लस का एट, ठीक है जी। तो एक्स क्यूब माइनस का एक्स स्क्वेयर प्लस का एक्स माइनस का एक्स वाई प्लस का एट, ठीक है जी, इज इक्वल टू जीरो। तो एक्स क्यूब माइनस का एक्स स्क्वेयर प्लस का एक्स कॉमन आ जाएगा, तो वन माइनस के वाई एक्स प्लस का एट इज इक्वल टू जीरो। इसको नाम देते हैं equation नंबर टू का। Now equation one minus के equation two we get. अब equation वन में से equation टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एक्स क्यूब में से x cube cancel out, minus x square में से minus x square cancel out, अब बचेगा फोर, फोर माइनस वन माइनस के वाई एक्स माइनस का एट इज इक्वल टू जीरो। तो फोर माइनस एट क्या होता है जी, माइनस के फोर माइनस के वन माइनस के y x is equal to zero, ठीक है जी। हमें क्या चाहिए यहाँ से, एक्स की वैल्यू चाहिए, तो इसको उठा कर वहाँ भेज दो राइट साइड, तो माइनस के four is equal to one minus के वाई अपॉन एक्स, तो x is equal to minus के four upon one minus y, ठीक है जी। इस माइनस साइन को अगर हम एडजस्ट करना चाहें तो इसको लिख सकते हैं फोर अपॉन वाई माइनस के वन, ठीक है। नीचे से माइनस कॉमन निकाल दिया, ऊपर माइनस था, कैंसिल आउट हो गया। इसको कर दो जी पुट, कहाँ पे, equation वन के अंदर। इसको equation वन के अंदर पुट करेंगे तो हमारा क्या जाएगा, यहाँ से रिक्वायर्ड equation आ जाएगी। तो यहाँ पुट करते हैं, x की वैल्यू हमारे पास क्या है, फोर अपॉन वाई माइनस के वन, तो फोर अपॉन वाई माइनस के वन की क्यूब माइनस के फोर अपॉन वाई माइनस वन का स्क्वायर प्लस के four is equal to zero. तो यहाँ से फोर की क्यूब कितनी होती है जी, सिक्सटी फोर होती है, ठीक है। तो हमारे पास वाई माइनस के वन की क्यूब है, तो इससे क्या करें, मल्टीप्लाई कर दे थ्रू आउट, माइनस के वाई माइनस के वन का स्क्वायर बचेगा और फोर का स्क्वायर हमारे पास होता है जी सिक्सटीन प्लस के फोर इंटू वाई माइनस के वन की cube is equal to zero. तो सिक्सटी फोर माइनस के मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो ये हमारे पास बनेगा वाई का स्क्वायर दैट इज सिक्सटीन वाई का स्क्वायर, यहाँ से वन आएगा प्लस के एक बार है तो माइनस के सिक्सटीन, फिर माइनस के टू वाई आएगा तो माइनस का ये है तो प्लस के टू और sixteen that is thirty two y plus के फोर वाई क्यूब माइनस के फोर और माइनस के थ्री ए स्क्वायर भी होता है तो माइनस के तीन चौक बारह वाई स्क्वायर प्लस के थ्री वाई तीन चौक बारह y is equal to zero. तो वाई क्यूब के टर्म एक साथ कर लेते हैं, फोर वाई क्यूब। अब वाई स्क्वायर टर्म देखते हैं, माइनस सिक्सटीन है माइनस ट्वेल्व है तो माइनस के twenty eight y square, y की टर्म बत्तीस और बारह तो हो जाएगा हमारे पास चार चार चौवालीस वाई। अब constant term sixty four minus sixteen that is forty eight, ठीक है जी, फोर्टी एट माइनस के फोर फोर्टी फोर तो प्लस के forty four is equal to zero. तो यहाँ से मुझे फोर कॉमन दिख रहा है, तो इसको लिख सकते हैं वाई क्यूब माइनस के सेवन वाई स्क्वेयर प्लस के इलेवन वाई प्लस के eleven is equal to zero. This is the required equation. ये हमारे पास क्या हो जाएगी, इसकी रिक्वायर्ड equation हो जाएगी। एक बार इसका आंसर मैच कर लेते हैं, ठीक है। थर्टीन का फर्स्ट पार्ट, तो वाई क्यूब माइनस के थ्री वाई स्क्वेयर माइनस के वाई प्लस के nineteen is equal to zero. यहाँ पे तो आंसर कुछ और दिखा रखा है इन्होंने, ऐसे कैसे? एक्स क्यूब माइनस के एक्स स्क्वेयर प्लस के four is equal to zero, ठीक है जी। और हमने यहाँ से क्या निकाला था, equation टू हमारे पास ये बन गई थी, y is equal to minus के एक्स प्लस के एक्स स्क्वेयर प्लस के वन प्लस के एट बाई एक्स, ठीक है। तो x y is equal to minus के एक्स स्क्वेयर प्लस के एक्स क्यूब प्लस के एक्स प्लस का एट, तो एक्स क्यूब माइनस के एक्स स्क्वेयर प्लस के एक्स माइनस के एक्स वाई प्लस का एट इज इक्वल टू जीरो, तो एक्स क्यूब माइनस के एक्स स्क्वेयर प्लस के एक्स कॉमन आ जाएगा, तो वन माइनस के वाई प्लस का eight is equal to zero. Subtract किया हमने वन में से टू को, तो हमारे पास बना एक्स क्यूब से x cube cancel, x square से एक्स स्क्वायर कैंसिल, फोर में से माइनस वन माइनस के वाई एक्स माइनस का एट इज इक्वल टू जीरो, तो फोर माइनस एट माइनस के फोर माइनस के वन माइनस वाई एक्स, तो माइनस के four is equal to one minus के y into x, x is equal to हमारे पास बनेगा माइनस के फोर अपॉन में वन माइनस वाई, ठीक है जी। हमने इसको एडजस्ट कर दिया साइन वाई माइनस वन करके, फोर अपॉन वाई माइनस के वन, इसको पुट किया हमने equation वन के अंदर, तो फोर अपॉन वाई माइनस के वन की क्यूब माइनस के फोर अपॉन वाई माइनस वन का स्क्वायर प्लस के four is equal to zero, तो सिक्सटी फोर वाई माइनस वन की क्यूब से मल्टीप्लाई करें, कैंसिल आउट यहाँ करें, देखो मिस्टेक कहाँ हुई है, ये हमारे पास y माइनस के वन आएगा क्योंकि स्क्वायर यहाँ पे था, क्यूब से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिंगल पावर बचेगी, सिंगल पावर बचेगी तो यहीं से मिस्टेक हो गई हमारे पास, ये बनेगा माइनस के सिक्सटीन वाई, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस के सिक्सटीन ये बनेगा हमारे पास, और ये टर्म नहीं आएगा यहाँ से, बस इतना काम हो गया, ठीक है जी। तो अब यहाँ से जो टर्म हुई है वो चेंज हमारे पास वाई क्यूब की टर्म है four y cube, y square की टर्म हमारे पास कितने हो जाएंगे माइनस के ट्वेल्व वाई स्क्वायर, ठीक है। वाई की टर्म हमारे पास माइनस सिक्सटीन और प्लस के फोर, तो माइनस के फोर वाई, ठीक है जी। कॉन्स्टेंट टर्म हमारे पास सिक्सटीन फोर प्लस के सिक्सटीन अस्सी, अस्सी में से चार माइनस करेंगे हम तो हमारे पास सेवेंटी सिक्स is equal to zero. तो चार से डिवाइड करेंगे इसको हम, चार एकम चार एक, हाँ वाई क्यूब माइनस के थ्री वाई स्क्वायर माइनस के वाई प्लस के फोर वन जा फोर थ्री फोर नीम वाई क्यूब माइनस के थ्री वाई स्क्वायर माइनस के वाई प्लस के नाइनटीन। अब इसका आंसर मैच करता है, वाई क्यूब माइनस के थ्री वाई स्क्वायर माइनस के वाई प्लस के nineteen is equal to zero. ठीक है जी, ये हमारे इसका आंसर हो चुका है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सेम आपको ऐसे ही जिसका सेकंड पार्ट है वो खुद ट्राई करना है। इसके बाद हमारे पास दो तीन क्वेश्चन और रहते हैं इसके, वो करेंगे हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक वीडियो को एंजॉय करो, अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करो। मिलते हैं जल्दी, bye bye, take care, see you, thank you for watching.